हेलो एवरीवन, मैं हूं अनिल पाटीदार, Magnet Brains Hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत भूगोल हमारा विषय है और इसमें हम लोग चर्चा करने वाले हैं मानव संसाधन के बारे में। मानव संसाधन से संबंधित अन्य कुछ तथ्यों की चर्चा हम लोग प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे जनसंख्या परिवर्तन के बारे में। ये जनसंख्या परिवर्तन है क्या? सिंपल सी चीज है, जनसंख्या में वृद्धि ही जनसंख्या परिवर्तन है। चाहे वो वृद्धि जन्म या मृत्यु से हुई हो, चाहे वो वृद्धि किसी दूसरे देश से आने वाले लोगों से क्यों ना हुई हो, लेकिन फाइनली किसी देश में जनसंख्या की वृद्धि तो हो रही है। तो जनसंख्या वृद्धि के हम लोग इन इन स्वरूपों की चर्चा करने वाले हैं। क्या कारण है कि कुछ देशों में बहुत तेज ग्रोथ हो रही है और क्या कारण है कि बहुत कुछ देशों में ग्रोथ रेट जो बहुत धीमी है। <clears throat> इन कारणों की चर्चा करेंगे इस वीडियो के दौरान। देखते हैं सबसे पहले कि जनसंख्या परिवर्तन एक्चुअल में होता क्या है। जनसंख्या परिवर्तन है क्या? किसी निश्चित अवधि के दौरान लोगों की संख्या में परिवर्तन। किसी निश्चित अवधि, मान लो सौ साल मान लो या दस साल मान लो कि दस साल में हमारे देश में या किसी भी देश की बात कर ले, हम लोग भारत के एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर मैं बोलूँ कि 10 साल में हमारे देश में 18 करोड़ लोग बढ़ गए हैं, इसका मतलब हमारे देश में जो जनसंख्या परिवर्तन है वो 18 करोड़ बढ़ रहे हैं, या मृत्यु और पैदा होने वाले और मृत्यु होने वाले की दोनों की संख्या को हम लोग अगर मिला करके टोटल निकालें तो 18 करोड़ मान लो एक 10 साल का आंकड़ा गया। 100 साल में कितना होगा, 1000 साल में कितना हो सकता है? तो इसको समझने के लिए आपको एक चार्ट देखना पड़ेगा जो आपको साइड में दिखाई दे रहा है। इस चार्ट को आप देखोगे तो शुरू होता है 500 बीसी से। <clears throat> 500 बीसी से शुरू होता है, 2025 तक का एक ग्राफ दिया गया है। तो इसमें आप देख सकते हो कि देखो किस तरह से धीरे धीरे ग्राफ बढ़ रहा था, धीरे धीरे बढ़ रहा था, लेकिन एक समय ऐसा है कि उसके बाद बहुत तेज गति से ग्राफ बढ़ गया। क्या कारण है कि ये ग्राफ शुरू में तो ऐसा बढ़ा और धीरे धीरे एकदम से इस तरह से बढ़ गया, जैसे कि किसी किसी कंपनी की इकोनॉमी बढ़ती ना, उस तरह से हमारे देश की जनसंख्या बढ़ गई या पूरी दुनिया की जनसंख्या बढ़ गई। दोस्तों पूरी दुनिया की जनसंख्या 1800 ईस्वी के आसपास पहुंचते ही एक अरब हो गई थी और अगले डेढ़ साल में तीन अरब हो गई, अगले 30 साल में छह अरब हो गई। तो मैं कह सकता हूं दोस्तों कि बहुत तेज जनसंख्या बढ़ रही देश की। इसका मतलब जनसंख्या के बढ़ने को किसी निश्चित अवधि में जनसंख्या के बढ़ने को ही हम लोग क्या कहलाएंगे, जनसंख्या परिवर्तन कहलाएंगे। जनसंख्या चाहे बढ़ रही हो, हो सकता है कि घट भी रही हो, जरूरी थोड़ी ना कि जनसंख्या ही बढ़ रही हो। किसी देश में लगातार बम ब्लास्ट हो रही है, बीमारी बीमारी आ रही है। सोचो कोरोना काल में क्या हुआ होगा। कोरोना काल में बहुत सारे देशों में लाखों लोगों की संख्या, लाखों लोग मर गए। हो सकता है उन साल में इतने लोग जन्म भी ना लिए हो तो, तो ऐसे में क्या हो सकता है, उस देश की जनसंख्या घट सकती है। तो किसी निश्चित अवधि में किसी देश की जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन को या किसी विश्व में, पूरे विश्व में होने वाले परिवर्तन को हम लोग क्या करेंगे, जनसंख्या परिवर्तन। विश्व की जनसंख्या कुछ सालों में दोस्तों कई गुना बढ़ गई है। कुछ साल की बात कर रहा हूं मैं, महज 30 साल में तीन अरब लोग देश दुनिया में पैदा हो गए। महज 30 साल की बात कर रहा हूं केवल, उसकी चर्चा मैं करूंगा अभी आपसे कि 30 साल वो कौन से हैं जिन 30 सालों में जनसंख्या बहुत तेज गति से बढ़ी, उसको विस्फोट बोला गया जनसंख्या। क्यों ऐसा होता होगा, उन कारणों की चर्चा भी हम लोग करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि जन्म दर और मृत्यु दर की संख्या में परिवर्तन आया। कैसा परिवर्तन? या तो जन्म दर बढ़ गई, मृत्यु दर कम हो गई होगी। अगर जन्म दर मृत्यु दर बराबर चल रही हो तो जनसंख्या क्या होगी, बढ़ेगी ना घटेगी, स्थिर हो जाएगी। लेकिन जन्म दर बढ़ रही है और मृत्यु दर और कम हो रही है, मरने वालों की संख्या और कम हो रही है, जन्म दर और बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि हमारे पास में खेती लायक भूमि बहुत हो गई है, हमने खेती अच्छी कर ली, हमारे पास उपयोग की बहुत चीज़ें हैं, हमारे पास तेल वेल सब कुछ उस समय था ज़्यादा, तो हमको लगा कि ये तो बहुत अच्छा माहौल बन गया। तो ऐसे में क्या है, जनसंख्या बहुत तेज बढ़ना शुरू हो गई और स्वास्थ्य सुविधाओं के चलते जनसंख्या जो मर रही थी उनका इलाज होना शुरू हो गया। पहले लोग बुखार से भी मर जाते थे, अब तो ऐसा नहीं होता है कि जब बहुत कम लोगों की मृत्यु होती है, ऐसे में बहुत सारे लोगों को बचाया जा सकता है। इवन आपके ऑर्गन काम नहीं कर रहे हैं, आपका यहाँ तक कि हार्ट तक ट्रांसप्लांट किया जा सकता है, दिल भी काम नहीं कर रहा, धड़कना बंद हो गया तो दूसरा लगा दिया जाएगा। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें सर जो है हमारे साइंस ने बहुत सारा तरक्की कर ली है। साइंस की इस विकास की वजह से ही जनसंख्या में ये आमूल चूल परिवर्तन देखने को मिलता है। अब देखिए, समझिए जनसंख्या परिवर्तन का ट्रेंड क्या रहा होगा। 1800 सन 1800 तक जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ रही थी। 1800 ईस्वी तक, 1800 ईस्वी से पहले की बात कर रहा हूं दोस्तों, जब हमारे देश में अंग्रेज नहीं आए थे उससे पहले की पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं मैं। दुनिया में 1800 ईस्वी से पहले जनसंख्या बहुत धीरे धीरे बढ़ रही थी। कारण क्या था? बच्चे जन्म तो ले रहे थे लेकिन स्वास्थ्य सुविधा नहीं होने के कारण मृत्यु भी हो जा रही थी। साथ ही साथ हमारे पास पर्याप्त संसाधन नहीं थे, किसानों के पास भी अच्छी उन्नत फसलें उगाने के लिए कोई बीज नहीं थे, केमिकल नहीं थे, उर्वरकों की आवश्यकता पड़ती थी लेकिन उर्वरक नहीं मिलते थे। ऐसे में किसानों के पास भी ऐसा कुछ था नहीं, पर्याप्त भोजन नहीं होने और किसान भी ज़्यादा नहीं उगा पा रहे थे। इस वजह से, इन तीन कारणों की वजह से जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ी। लेकिन अचानक से क्या हुआ, जब इन कारणों का समाधान हमने ढूंढ लिया तो फिर मिला हमको एक शब्द जिसको हम लोग बोलते हैं जनसंख्या विस्फोट। विस्फोट होना मतलब बहुत तेज गति से बढ़ना। जैसे जनसंख्या में तीव्र वृद्धि जनसंख्या विस्फोट कहलाती है। जनसंख्या में होने वाली एक तीव्र वृद्धि जो बहुत कम अवधि में हो रही है उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे जनसंख्या विस्फोट। तो जनसंख्या विस्फोट जो है वो कैसे इसको समझेंगे, इसको जरा समझने के लिए मैं तीन एग्जाम्पल देता हूं आपको। पहला एग्जाम्पल कि सबसे पहले 1804 जब हुआ तब हमारे दुनिया में एक अरब जनसंख्या हो गई 1804 में। दोस्तों 1500 ईस्वी की बात करो ना, 1500 एडी की, तो 1500 ईस्वी में जनसंख्या लगभग 50 लाख थी पूरी दुनिया की, 50 लाख, सॉरी हाँ 50 करोड़, क्षमा करें, एक अरब हो गई ना। तो पूरी दुनिया की जो जनसंख्या थी 1500 एडी में लगभग 50 करोड़ थी।
50 करोड़ थी। और 300 साल में, अगले 300 साल में यानी 1800 एडी में बढ़ करके हो गई ये एक अरब यानी 100 करोड़, एक अरब हो गई, 100 करोड़ जनसंख्या हो गई। यानी 300 साल में कितने लोग बढ़े? 50 करोड़ बढ़े 300 साल में। लेकिन दूसरा ट्रेंड देखोगे आप, अगले 150 साल में, उन्नीस सौ उनसठ की बात कर रहा हूं, अगले 150 साल बाद जनसंख्या 3 अरब हो गई। कितने बढ़े? 2 अरब। वो भी कितने साल में? 150 साल में। जहां 300 साल में 50 करोड़ बढ़ रहे थे, वहां डेढ़ साल में 2 अरब बढ़ गए। लेकिन उससे भी ज्यादा जनसंख्या विस्फोट जो हुआ, धमाका, वो हुआ अगले 30 साल में। 1999 तक पूरी दुनिया की जनसंख्या 6 अरब हो गई दोस्तों। इसका मतलब कितने बढ़े? 3 अरब लोग बढ़ गए। 3 अरब लोग बढ़े, वो भी कितने साल में? महज 30 साल में, जो कि सबसे ज्यादा तीव्र वृद्धि। अब इसको क्या बोलोगे आप? जहां 150 साल में 2 अरब बढ़ रहे थे, वहां महज 30 साल में तीन, तीन अरब बढ़ गए, जबकि 300 साल में खाली 50 करोड़ बढ़े थे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि स्वास्थ्य सुविधाएं मिल गई, ऐसा इसलिए क्योंकि शिक्षा मिल गई, ऐसा इसलिए क्योंकि पर्याप्त भोजन मिल गया था और किसान भी अच्छा उगा रहे थे, सब कुछ हो रहा था ना। जब दशाएं अच्छी अनुकूल होना शुरू हो गई तो बहुत तेज वृद्धि होगी। लेकिन एक समय ऐसा है कि 1999 के बाद पूरी दुनिया एकदम से चौंक गई कि इतनी तेज जनसंख्या बढ़ी है, 6 अरब हो गए, अब संभलने का समय आ गया है क्योंकि संसाधनों पर हम लोग भारी पड़ना शुरू हो गए। तो आप ये समझ सकते हो कि जनसंख्या विस्फोट कैसा है। कारण क्या थे? कारण एक तो अधिक जन्म दर। क्यों? क्योंकि जितने ज्यादा लोग होंगे उतने से उतने ज्यादा पैदा होंगे ना, तो ऐसे में जन्म दर तो बहुत तेज थी। वही खाद्य की आपूर्ति भी हमारे पास पर्याप्त थी। क्यों? क्योंकि उस समय तक हमारे पास इतना जमीन था कि सब कुछ कर रहे थे। भार तो बाद में बढ़ा। नेक्स्ट, औषधियों की व्यवस्था, चिकित्सा यानी स्वास्थ्य सेवाएं बहुत अच्छी हो गई थी, ये भी काम अच्छा चल रहा था। तो उससे क्या हो, एक तो मृत्यु दर में भी कमी आ गई थी। मान लो फॉर एग्जाम्पल, ये जब तक हमारे देश में या दुनिया में ये स्वास्थ्य सुविधा नहीं थी तब तक क्या हो रहा था, मान लो 100 बच्चे जन्म ले रहे थे, एक दिन में 100 बच्चे जन्म ले रहे थे, 100 बालकों ने एक दिन में जन्म लिया, मान लो, ऐसा मान लो, इसको समझो, 100 बच्चों ने एक दिन में जन्म लिया फॉर वन डे, है ना। और उसी दिन टोटल मरने वालों की संख्या, पहले पुराना हिसाब बता रहा हूँ, जब तो मान लो मरने वालों की संख्या 30 लोग उसी दिन मर गए, तो टोटल हमारी वृद्धि कितनी होगी, 70 लोग हमारे पास एक्स्ट्रा आ गए। लेकिन जैसे ही स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ी, जैसे हमारे पास मेडिकेशन की व्यवस्था बढ़ी, तब क्या हो गया, तब ये हो गया कि मरने वालों की संख्या हमने घटा दी और अब एक दिन में केवल कितने मर रहे हैं, 10 मर रहे हैं, तो हमारे पास जो जनसंख्या एक्स्ट्रा वृद्धि कितनी होगी, 20 और बढ़ गए, 90 बढ़ गए। तो ऐसे हमने ये परिवर्तन किया और यहाँ पर बच्चे बढ़ते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास जन्म दर बहुत ते-, तेज है, क्योंकि सबके पास सब कुछ आपूर्ति है, लोगों के पास सब कुछ भोजन था, सब कुछ था, समझ समस्याएं नहीं थी उस समय, इसी वजह से इस दौरान ये 30 सालों में इतनी तेज वृद्धि दर हो गई। उसके ये चार कारण हैं। जनसंख्या विस्फोट के चार कारण कौन कौन से हैं? अत्यधिक जन्म दर, खाद्य आपूर्ति, औषधियों की व्यवस्था यानी चिकित्सा की व्यवस्था, स्वास्थ्य की व्यवस्था, मृत्यु दर में कमी। धीरे धीरे मृत्यु दर में भी बहुत कमी आ गई। दोस्तों बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पर बहुत कम मृत्यु दर है। जापान में मृत्यु दर बहुत कम है। ठीक है, तो समझते हैं आगे कि जन्म दर क्या होती है, मृत्यु दर क्या होती है। जन्म दर और मृत्यु दर क्या होती है। प्रति 1000 व्यक्तियों में जीवित जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या, प्रति 1000 व्यक्तियों पर जीवित जन्मों की संख्या को हम लोग दोस्तों बोलते हैं जन्म दर। और वही मृत्यु दर क्या होगा? मृत्यु दर होगा कि प्रति 1000 व्यक्तियों पर मृतकों की संख्या, 1000 व्यक्ति में कितने लोग मर रहे हैं उनकी संख्या को हम लोग क्या बोलते हैं? मृत्यु दर कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल भारत में 1000 लोगों पर, 1000 लोगों पर मान लो 33 लोग या 30 लोग मर रहे हैं या जन्म ले रहे हैं, 30 लोग जीवित बच्चे जो है वो जन्म ले रहे हैं, ले रहे हैं। तो मैं अगर बोलूंगा आपको कि जन्म दर क्या है भारत में, तो जन्म दर क्या हो जाएगी? 1000 में 30 की जन्म दर निकालोगे तो कुछ इसका परसेंट निकल के आएगा। इसका मतलब कुल मिलाकर के ये है कि लगभग भारत में जो है वो तीन परसेंट, तीन परसेंट से भी कम आएगी। तो जितना भी 30 से आप इसको काट के निकालोगे उतना परसेंट मृत्यु दर आएगी। अब 30 1000 का कितना हो सकता है? 30 1000 का लगभग 3% के आसपास होना चाहिए। तो 3% जो है हमारी तीस, तीन प्रतिशत क्या है, ये जन्म दर हमारी होगी, ऐसा कुछ मान सकते हैं, है ना। तो ये बहुत आसान तरीका है निकालने का कि आपको पता होना चाहिए कि उस देश का कितना है। ये तो मैं एग्जाम्पल के तौर पर निकाल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं भारत का बता रहा हूँ, मैं तो एक एग्जाम्पल के तौर पर निकाल रहा हूँ। हो सकता है भारत का जन्म दर 3.3 हो, या चाइना का जन्म दर जो है वो और ज़्यादा है। चाइना का जन्म दर जो है 1000 लोगों में 40 लोग जन्म लेते हैं, तो ऐसे में उसका जन्म दर 4 पॉइंट के आसपास हो गया, 4% के आसपास हो गया। वही मृत्यु दर की संख्या जाने की 1000 लोगों में मरने वालों की संख्या, मान लो प्रति 1000 में 10 लोग मर रहे हैं, तो मृत्यु दर जो है वो और कम हो गई, क्योंकि हमने स्वास्थ्य सुविधा बढ़ा ली ना, तो जन्म लेने वालों की संख्या ज़्यादा है, मृत्यु होने वाले की संख्या कम है। आपको एक डेफिनेशन याद रखना है बस, प्रति 1000 व्यक्तियों में जीवित जन्मों की संख्या जन्म दर, प्रति 1000 व्यक्तियों में मृतकों की संख्या मृत्यु दर। बिल्कुल सिंपल था। किससे डिनोट करेंगे हम लोग? 1000 से डिनोट करेंगे। अब प्राकृतिक वृद्धि वृद्धि दर किसको बोलते हैं? प्राकृतिक रूप से वृद्धि दर किसको बोलते हैं? मान लो फॉर एग्जाम्पल कि हमारे देश में 100 लोग एक दिन में जन्म लिए, है ना, अभी मैंने बताया था, और 20 लोगों की हो गई मृत्यु, ये 100 लोग हो गए जन्म वाले, जन्म दर 100 लोग की होगी और मृत्यु कितनी हो गई, 20 लोगों की हो गई। तो ओवरऑल हमारे पास जनसंख्या बढ़ी कितनी, 80 लोग बढ़ गए। तो ये जो वृद्धि हुई ना, ये वृद्धि प्राकृतिक वृद्धि कहलाती है। यानी जन्म दर और मृत्यु दर के बीच का जो अंतर है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राकृतिक वृद्धि दर बोलते हैं। इसीलिए इसको लिखा जाता है कि एक देश में जन्म दर और मृत्यु दर के बीच अंतर को ही प्राकृतिक वृद्धि दर कहते हैं, जो जनसंख्या बढ़ने का मुख्य कारण है। जितनी प्राकृतिक वृद्धि दर ज़्यादा होगी दोस्तों, उतनी जनसंख्या वृद्धि हो जाएगी। तो मैं कह सकता हूँ जन्म और मृत्यु जनसंख्या वृद्धि के प्राकृतिक कारण है। अगर जन्म कम है मृत्यु ज़्यादा है तो जनसंख्या कम हो जाएगी, अगर जन्म दर ज़्यादा है मृत्यु दर कम है तो जनसंख्या जो है वो बढ़ेगी, और जन्म दर मृत्यु दर बराबर है तो जनसंख्या स्थिर रह सकती है। तो ये बहुत सिंपल सा एक लॉजिक था जिसको आप कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं कि जन, ये तो एक बहुत सिंपल से हमने बातें समझ ली कि जनसंख्या वृद्धि हो रही है, जनसंख्या वृद्धि हो रही है उसी को हम लोग बोलते हैं जनसंख्या में परिवर्तन। तो जनसंख्या वृद्धि जो हो रही है वो जन्म और मृत्यु की वजह से हो रही है, ठीक है। तो जन्म की वजह से हो रही है तो ठीक है, जन्म जन्म ले रहे हैं बच्चे, लगातार जन्म ले रहे हैं तो जनसंख्या क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है। लेकिन मान लो अगर मैं बोलूँ कि किसी और कारण से भी क्या जनसंख्या इंक्रीज हो सकती है। मान लो कि पाकिस्तान में अब रोजगार की बहुत कमी है, पाकिस्तान में लोग परेशान हो गए, खाने पीने का कुछ नहीं है, बांग्लादेश में खाने पीने का कुछ नहीं है। अब पाकिस्तान और बांग्लादेश के करोड़ों लोग इंडिया में आ गए, करोड़ों लोग वहां से यहाँ आ रहे हैं, तो जनसंख्या किसकी बढ़ेगी, हमारी बढ़ेगी ना। तो हमारे देश में बच्चे पैदा हुए इतने ज़्यादा, लेकिन उसके बाद भी जनसंख्या क्या हो गई, बढ़ गई। तो ऐसी बढ़ने वाली जनसंख्या को हम लोग बोलते हैं प्रवासी जनसंख्या, जो प्रवास करके आए, किसी दूसरे देश से हमारे देश में आती है। तो जब प्रवास का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक जो घूमना या एक देश से दूसरे देश तक घूमना जो होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं प्रवास। तो प्रवास एक जनसंख्या परिवर्तन का अन्य कारण है। इस प्रवास के कारण क्या है, इसकी भी चर्चा हम लोग इस वीडियो में करेंगे। पहले देख लेते हैं कि प्रवास क्या है। किसी क्षेत्र विशेष में लोगों के आने जाने को प्रवास कहते हैं। जैसे लोग दिल्ली बहुत जाते हैं, दिल्ली में जनसंख्या बहुत बहुत पास पास है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लोग बहुत, बाहर के लोग बहुत जाते हैं। तो जब बाहर के लोग वहाँ जाएंगे तो दिल्ली की जनसंख्या तो बढ़ जाएगी ना। तो दिल्ली, इसको बोलते हैं हम लोग अंदर के देश ही के अंदर होने वाली जनसंख्या वृद्धि दर, जो प्रवास की वजह से होती है। एक देश से दूसरे देश की ओर जा रहे हैं, मान लो अमेरिका में बहुत रोजगार है तो लोग दुनिया के सारे देश के लोग अमेरिका में मिल जाएंगे आपको। अमेरिका में दुनिया के हर एक देश के व्यक्ति मिल जाते हैं दोस्तों। एक ऐसा देश है जहाँ पर ऐसा कोई देश नहीं होगा जहाँ के लोग आपको मिलेंगे नहीं, वहाँ पर सब लोग मिल जाते हैं। वहाँ पर इंडिया में तो बहुत कम मिलते हैं, ऐसे बहुत विदेशी इतने कम मिलते हैं, नौकरी करने वाले तो रहते ही नहीं है। लेकिन अमेरिका में दस लाख तो हमारे दस दस लाख तो शायद डॉक्टर ही हैं, बोला जाता है कि दस लाख तो डॉक्टर इंजीनियर हमारे ही हैं। तो सोचो कितने लोग वहाँ पर होंगे दूसरे देशों के भी। क्यों है वो? वहाँ पर दूसरे देश के लोग आ रहे हैं, वहाँ पर प्रवास कर रहे हैं। कारण जो भी रहा हो उसकी चर्चा भी कर लेंगे। तो एक देश से दूसरे देश में जाना प्रवास कहलाएगा। प्रवास के कारण जनसंख्या के आकार में परिवर्तन आता है और उसी आकार में परिवर्तन को हम लोग क्या बोलते हैं, जनसंख्या परिवर्तन। हमें जनसंख्या परिवर्तन से मतलब है, किस वजह से हो रहा है ये कोई फर्क नहीं पड़ता, वृद्धि हो रही है मतलब कोई तो कारण है। यहां समझ में आ गया। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रवास के प्रकार क्या क्या है। अब ये लोग एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो इनको कुछ नाम तो देंगे, कुछ तो बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल इसके दो प्रकार हैं, एक है अप्रवास और एक होता है उत्प्रवास। अप्रवास मतलब जब कोई व्यक्ति किसी नए देश में जा रहा है, जब कोई व्यक्ति किसी नए देश में जा रहा होता है तो उसको बोलते हैं अप्रवास, यानी उन लोगों का अप्रवास हुआ है। या दूसरा जो है उत्प्रवास, मतलब जो लोग किसी देश को छोड़कर जा रहे हैं तो उसको बोलेंगे उत्प्रवास। इसको उदाहरण से समझेंगे दोस्तों। मान लो 2022 की बात कर लूं मैं, 2022 में हमारे इंडिया की बात करते हैं, भारत में मान लो 1000 लोग नए आए, दूसरे देश से आए, दूसरे देश से आए, और वहीं 2000 लोग हमारे देश से दूसरे देश चले गए, दूसरे देश चले गए, है ना, दूसरे देश चले गए। या ऐसा कह सकता हूं कि ये जो 2000 लोग हैं, ये क्या, इन्होंने क्या किया, हमारा देश छोड़ दिया, भारत छोड़ गए, ठीक है। तो ये जो 1000 लोग हैं ये क्या कहलाएंगे, 1000 लोग कहलाएंगे अप्रवास। इनका अप्रवास यानी ये आए हैं, और उत्प्रवास मतलब 2000 लोग यहाँ से चले गए, यानी जो लोग हमारे देश को छोड़ के चले जाते हैं उनको बोलते हैं उत्प्रवासी लोग, और जो लोग उनके देश को छोड़ के हमारे यहाँ आ जाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, अप्रवासी लोग। वो लोग जो हमारे देश में आए हैं वो उनके देश के लिए उत्प्रवासी हो सकते हैं, लेकिन हमारे देश के लिए तो वो अप्रवासी हैं। जैसे जब व्यक्ति नए देश में जाता है तो अप्रवास कहलाता है, और जब व्यक्ति एक देश को छोड़ता है तो उसे उत्प्रवास कहलाता है, कहा जाता है। इसी को आपको डेफिनेशन में पूछा जा सकता है। इसी से दो शब्द और बनते हैं, उसकी चर्चा भी कर लेते हैं। जैसे अप्रवासी क्या होता है और उत्प्रवासी क्या होता है। अप्रवासी उस व्यक्ति को बोलते हैं जो किसी नए देश में जाता है। वे लोग जो नए देश में किसी देश में जाते हैं। अप्रवासी कौन होते हैं, उत्प्रवासी कौन है? तो उत्प्रवासी वे लोग वे लोग जो देश को छोड़ देते हैं, तो उन लोगों को अप्रवासी या उत्प्रवासी कहा जाता है, और इस प्रोसेस को अप्रवास और उत्प्रवास कहते हैं। ये तो बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक था जो आप समझ गए हैं। अब कुछ थोड़े से एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कुछ देशों की संख्या किस वजह से बढ़ी है। जैसे अगर मैं बोल दूं यूएसए की संख्या अचानक से बढ़ी है बहुत ज़्यादा, जबकि वहाँ पर जन्म दर इतनी नहीं है, फिर भी जनसंख्या बढ़ गई, उसका कारण होगा अप्रवास। और सूडान में एकदम से जनसंख्या बहुत तेज गति से लगातार कम हो रही है, जबकि वहाँ पर इतनी मृत्यु दर भी नहीं है कि जनसंख्या तेज गति से कम हो, वहाँ तो बढ़ना चाहिए, जनसंख्या जन्म दर ज़्यादा है, तो फिर भी वहाँ पर जन्म दर जनसंख्या क्यों कम हो गई? क्योंकि वहाँ से लोगों का उत्प्रवास हो गया, लोगों ने वो देश छोड़ दिया क्योंकि रोजगार नहीं है। जैसे यूएसए और ऑस्ट्रेलिया में भीतरी प्रवास और अप्रवास के कारण जनसंख्या बढ़ गई।
अप्रवास को समझ रहे हैं हम, भीतरी प्रवास पे मैं आऊंगा अभी। पहले हम लोग अप्रवासी समझ ले कि यूएसए और ऑस्ट्रेलिया में क्या हो रहा है। यूएसए और ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा नौकरियां मिल रही है, जॉब्स मिल रही है, तो ये क्या हो रहा है, बाहर के लोग आकर यहाँ बस रहे हैं, दूसरे दोस्त से नए लोग आए तो अप्रवास हो रहा है, तो संख्या क्या हो गई, बढ़ गई। जिन देश से आ रहे हैं, जैसे सूडान के एग्जाम्पल ले लो जो एनसीईआरटी में दिया है, सूडान देश में जन्म दर बहुत तेज है, जन्म हो रहे हैं, मृत्यु भी दर भी तेज है, जन्म दर भी तेज है, तो वहाँ पर वैसे भी जो है टोटल ग्रोथ होना चाहिए, लेकिन फिर भी वहाँ के लोग छोड़ छोड़ के दूसरे देश में जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पर अच्छे रोजगार नहीं है, वहाँ पर सुविधा नहीं है, वहाँ पर खाने पीने की व्यवस्था नहीं है, तो वहाँ के लोग वहाँ को छोड़ रहे हैं, उत्प्रवास हो रहा है। तो उत्प्रवास के कारण सूडान की संख्या कम हो रही है, मृत्यु दर के कारण नहीं हो रही है, अब उत्प्रवास के कारण हो रही है। जबकि यूएसए की जनसंख्या बढ़ रही है, जन्म दर के कारण नहीं बढ़ रही है, जबकि अप्रवास के कारण बढ़ रही है। तो अप्रवास और उत्प्रवास भी किसी देश की जनसंख्या को परिवर्तित कर सकता है या जनसंख्या में परिवर्तन ला सकता है। ये इन उदाहरणों के माध्यम से हम लोग समझ सकते हैं जो आपने देखा होगा। अक्सर आपने शरणार्थी शब्द सुना होगा, ये कैंप बनाकर रहते हैं शरणार्थी। हमारे देश में भी शरणार्थी, क्या सोचा आपने हमारे देश में किस तरह के शरणार्थी? बांग्लादेश से हमारे देश में बहुत सारे लोग आकर शरण लेकर रह रहे हैं, म्यांमार से हमारे देश में लोग आकर शरण ले रहे हैं, पाकिस्तान से देश के लोग हमारे यहाँ पर आकर शरण ले रहे हैं, श्रीलंका के लोग हमारे देश में आकर शरण ले रहे हैं, दुनिया के बाहर के कई सारे देश के लोग जिन देश जिनके देशों ने उनको वहाँ से निकाल दिया है, वो लोग हमारे देश में आकर शरण ले रहे हैं। शरणार्थी जो है वो किसी देश का, फिलहाल में उसके पास किसी देश की नागरिकता नहीं होती है, वो क्या करे, अपने ही देश ने उसको निकाल दिया, अब क्या होगा। जिन जिन देशों में युद्ध चलता है तो वहाँ के देश के लोग भागते भी हैं। दोस्तों आपने यूक्रेन और रशिया के युद्ध के बारे में ज़रूर सुना होगा। यूक्रेन और रशिया के बारे में के बीच में युद्ध हुआ तो, तो यूक्रेन के लगभग डेढ़ करोड़ लोग जो है वो भाग के दूसरी दुनिया के दूसरे सॉरी दुनिया के दूसरे देशों में बस गए। वो लोग को क्या होगा, वो अप्रवासी वहाँ बस गए। अब बस गए, या तो उनको बसा लिया गया या फिर वो देशों ने उनको अभी शरण दे दी, शरणार्थियों को वापस भेजा जाएगा उनके देश में। पता चला यूक्रेन बचा ही नहीं, तो तो ऐसा भी हो सकता है। तो उन लोगों का क्या होगा, वो अप्रवासी लोगों का क्या हो सकता है, जो भी है सरकार उनके लिए कुछ ना कुछ तो करती ही है। हम उसके बाद में बात करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, ये तो हमने उदाहरण समझ लिया, आगे समझते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रवास का कारण क्या है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास मतलब एक देश से दूसरे देश, दूसरे देश से तीसरे देश जाना, ये सब क्या है, एक देश से दूसरे देश की ओर जाना, ये ये अंतर्राष्ट्रीय इशू तो हो गया। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब होता है एक से ज्यादा देशों के बीच में अप्रवास, अंतर्राष्ट्रीय इशू। अच्छा, एक और चीज मैंने आपको यहाँ बताई थी कि मैंने बोला कि भीतरी प्रवास को मैं बताऊंगा, समझाऊंगा। भीतरी प्रवास दोस्तों वही जो एग्जाम्पल मैंने दिया था ना कि गांव से लोग शहरों की ओर जा रहे हैं, एक ही देश के अंदर लोग एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं, या गांव वाले जो है सारे के सारे शहर में आ रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि शहर में आपको रोजगार, शिक्षा, सुविधा, स्वास्थ्य सब कुछ मिल रहा है, तो लोग यहाँ पर रोजगार के लिए आकर्षित हो रहे हैं। तो किसी देश के अंदर ही जब कोई जनसंख्या का बड़ा सा भाग किसी एक विशेष क्षेत्र की ओर जाना शुरू कर दे तो उसको भीतरी प्रवास कहते हैं। तो यहाँ भी हमने इस चीज़ को समझ लिया है। आगे समझते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह, प्रवास के कारण क्या है। क्या कारण है कि कुछ देश से लोग किसी विशेष देश की ओर जा रहे होते हैं? क्या कारण है कि लोग देश अपना छोड़ करके नए देश को ग्रहण कर रहे हैं? उसके कुछ कारण है दोस्तों। नंबर एक, पहला कारण अच्छे आर्थिक अवसर। सबसे पहली बात दोस्तों, हर एक इंसान का जीवन में एक ही सपना होता है कि पैसा कमाना, और अगर पैसे कमाने के लिए उसको कोई साधन ही ना मिले तो वो क्या करेगा? अगर आपको पैसे कमाने के लिए इस देश में नौकरी नहीं मिल रही है, कुछ भी नहीं हो रहा है, तो आप क्या करेंगे? कुछ न कुछ हाथ पैर तो मारोगे। ऐसे में आपके दिमाग में आएगा कि क्यों ना मेरे पास जब स्किल अच्छी है, मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ, तो मैं यूएसए या किसी दूसरे देश के लिए ट्राई क्यों ना करूँ। तो आप दूसरे देश की तरफ जा रुख करते हो, क्यों? क्योंकि वहाँ पर रोजगार के अच्छे अवसर हैं। दूसरा, कम विकसित देश से अधिक आर्थिक विकसित देशों की ओर लोग पलायन करते हैं। कम विकसित देश मतलब समझते हैं दोस्तों, जो विकस-, जो कम विकसित है, विकसित तो समझते होंगे जिसमें बहुत ज़्यादा धन, सब कुछ चीज़ें हो, पैसे हो, स्वास्थ्य सुविधा हो और रोजगार के अवसर हो, वो विकसित देश है। और जो अविकसित देश होते हैं उनके पास में बहुत कम, उनकी अर्थव्यवस्था भी कमज़ोर रहती है और वहाँ पर सुख सुविधा भी नहीं होती है, पर्याप्त भोजन भी नहीं मिलता है और आए दिन कुछ न कुछ समस्या होती रहती है। तो लोग कम विकसित से अधिक विकसित लोग देशों की ओर जाते हैं ताकि उनकी जो जीवन है वो अच्छा बीते। ऐसे में अफ्रीका के ज़्यादातर देशों के लोग जो हैं दुनिया के दूसरे देशों में इसलिए जाना पसंद करते हैं क्योंकि अफ्रीका में उनको कुछ सुविधाएं नहीं मिलती है, इस वजह से वो दूसरे देशों में जाने को ज़्यादा है प्रायोरिटी यानी ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं। रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य के चलते देश के अंदर ही ग्रामीण क्षेत्रों से नगरों की ओर जाते हैं, तो इसको भी हम लोग बोलते हैं भीतरी प्रवास। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस प्रकार का प्रवास भी देखा गया है। शहर और बड़े होते जा रहे हैं, शहरों का भार बड़ा होता जा रहा है, शहरों की जनसंख्या लगातार बढ़ रही है, जबकि शहरों में जन्म इतने नहीं हो रहे लेकिन फिर भी जनसंख्या बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि बाहर के लोग आकर के उस शहर में रह रहे हैं और उस शहर में वो लगातार घर लेकर के परमानेंट हो गए हैं। क्या आपको पता है, अगर आप किसी शहर में रह रहे हो और आपको अगर अपने शहर की जानकारी निकालनी हो तो आप इंटरनेट से सर्च कर सकते हैं कि आपके शहर की जनसंख्या कितनी है। जनसंख्या से मतलब उस शहर के रहने वाले लोग जो उस शहर का यानी आधार कार्ड में या उसका जो परमानेंट एड्रेस उस शहर का लिखा हो तो वो लोग वहीं के। उसके अलावा उसके अलावा आप देखोगे जितने भी लोग बाहरी है वो सब उसके लिए एक्स्ट्रा ही हैं। वो सारे एक्स्ट्रा लोग क्या कर रहे हैं, जनसंख्या को बढ़ा रहे हैं, आकार बढ़ा रहे हैं, इस वजह से वहाँ पर हर एक चीज़ महंगी होना शुरू हो जाती है। इसलिए बोलते हैं ना दोस्तों, शहर महंगे हैं गांव सस्ते हैं, क्योंकि शहरों में लोगों की संख्या बढ़ी है तो आवश्यकता भी ज़्यादा होगी और मांग ज़्यादा होगी, लेकिन वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में आवश्यकता कम है, जनसंख्या कम है, इसलिए मांग भी वहाँ पर कम हो जाती है।
तो दोस्तों हमने यहाँ पर समझा जनसंख्या के इस ट्रेंड को, जनसंख्या परिवर्तन के बारे में समझा। जनसंख्या परिवर्तन में हमने दो ही तो चीज़ देखी, एक तो वृद्धि जनसंख्या जन्म मृत्यु की वजह से हो रही है और दूसरी प्रवास आवास की वजह से हो रही है। ये दोनों चीज़ें आपने बेहतरीन तरीके से समझ ली होगी, मैं आशा करता हूँ। बाकी आपको अगर हमारे वीडियो सिक्वेंशियली नहीं मिल रहे हैं तो आप magnetbrains dot com website पर जा सकते हैं, जहां पर आपको मिलेगा एक सुविधा। जैसे ही आप वहां पर जाओगे आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा जिसमें आप hindi medium को सर्च करोगे। जैसे ही hindi medium पर क्लिक करेंगे आप, आपको मिलेगा hindi medium से संबंधित सारी क्लासों के वीडियोस, यानी सारी क्ला-, क्लासेस के कोर्स मिल जाएंगे। जैसे ही आप कक्षा आठ पे क्लिक करोगे, कक्षा आठवीं पढ़ाने वाले जो टीचर होंगे उनके सबके फ़ोटो विषय के साथ में आपको दिख जाएंगे। और जैसे ही आप वॉच नाउ पर क्लिक करते हो, वॉच नाउ का मतलब होता है अभी देखिए इसको, अगर आप इसको देखना है आपको तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे आपको ये विंडो दिखाई देगी। इस विंडो में आपके टीचर के साथ सभी जानकारी मिलेगी। वहाँ पर आपको पाठ्यक्रम, परिचय, संसाधन, ऐसे चैप्टर वाइज सारे वीडियोस अवेलेबल रहेंगे। जैसे ही आप इन वीडियोस पर क्लिक करोगे आपको ऐसा एक दूसरा वीडियो यानी एक दूसरा विंडोज़ खुलता दिखाई देगा जिसमें आपका वीडियो शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों बहुत आसान तरीका है वीडियो देखने का, जिसमें आपको सारे वीडियो एक साथ सीक्वेंस में मिल सकते हैं। तो आपकी पढ़ाई के लिए एक बेहतरीन हमने विकल्प आपको दे दिया है। दोस्तों Magnet Brains लाया है आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट मुफ्त शिक्षा, जो कि क्लास छः से कक्षा बारहवीं तक ऑनलाइन इस स्कूली शिक्षा है फॉर ऑल सब्जेक्ट। और अगर आपको हमारे चैनल, हमारे वीडियोस बहुत अच्छे लग रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.